गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। आज हम इस वीडियो में संगमकाल की शासन व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा शासन संगमकाल क्या था, ये हम पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं। एग्जाम की दृष्टि से ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है, अतः आप लोगों को वीडियो ध्यान से देखना चाहिए, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं संगमकाल की शासन व्यवस्था क्या थी। संगमकाल दक्षिण भारत के प्राचीन इतिहास का एक कालखंड है। यह कालखंड ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी से लेकर चौथी शताब्दी तक फैला हुआ है। यह नाम संगम साहित्य के नाम पर पड़ा है। सुदूर दक्षिण भारत में कृष्णा एवं तुंगभद्रा नदियों के बीच के क्षेत्र को तमिल प्रदेश कहा जाता था, ठीक है। तो तमिल प्रदेश किसे कहा जाता था? सुदूर दक्षिण भारत में कृष्णा एवं तुंगभद्रा नदियों के बीच के क्षेत्र को। इस प्रदेश में अनेक छोटे छोटे राज्यों का अस्तित्व था, जिनमें चेर, चोल, पांड्य प्रमुख थे। दक्षिण भारत के इस प्रदेश में तमिल कवियों द्वारा सभाओं तथा गोष्ठियों का आयोजन किया जाता था। इन गोष्ठियों में विद्वानों के मध्य विभिन्न विषयों पर विचार विमर्श किया जाता था और इसे ही संगम के नाम से जाना जाता था, ठीक है। सौ ईस्वी से 250 ईस्वी के मध्य दक्षिण भारत में तीन संगमों को का आयोजन किया गया था। सर्वप्रथम इन गोष्ठियों का आयोजन पांड्य राजाओं के राजकीय संरक्षण में किया गया था, जिसकी राजधानी मदुरई थी। संगमकालीन शासक हरिहर प्रथम, जो 1336 से 1356 ईस्वी में शासक था, यह विजयनगर साम्राज्य का संस्थापक था। उसने अपनी पहली राजधानी अन्य गोंडी को बनाया, बाद में विजयनगर को अपनी राजधानी बनाया। 1346 ईस्वी में उसने होयसल राज्य को जीतकर विजयनगर साम्राज्य में मिलाया। तेरह सौ बावन तिरपन ईस्वी में हरिहर ने मदुरा की सल्तनत पर विजय प्राप्त की और उस पर अधिकार कर लिया। बुक्का प्रथम तेरह सौ छप्पन से तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी में था। हरिहर का उसका उत्तराधिकारी हरिहर उत्तराधिकारी उसका भाई बुक्का प्रथम हुआ। सॉरी, हरिहर है उनका जो उत्तराधिकारी था उस उन्हीं का ही भाई बुक्का प्रथम बना था उत्तराधिकारी। और जो बुक्का प्रथम है यह तेरह सौ छियालीस ईस्वी से ही संयुक्त शासक के रूप में शासन कर रहा था। तेरह सौ चौहत्तर ईस्वी में बुक्का प्रथम ने चीन में एक दूत मंडल भेजा था। तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी में उसने मदुरई के आस अस्तित्व को मिटाकर उसे विजयनगर साम्राज्य में मिला लिया। अब विजयनगर साम्राज्य का प्रसार सारे दक्षिण भारत रामेश्वरम तक हो गया। इसमें तमिल व चेर अर्थात केरल के प्रदेश भी सम्मिलित थे। उसने बहमनी सुल्तान मुहम्मद शाह प्रथम के साथ युद्ध किया, उसके बाद समझौता किया, जिसके कारण कृष्णा तुंगभद्रा जो रायचूर का प्रदेश था नदियों के दोआब पर विजयनगर का अधिकार हो गया।
धार्मिक दृष्टि से उसने हिंदू धर्म की सुरक्षा का दावा किया और वेद मार्ग प्रतिष्ठान की उपाधि ग्रहण की, परंतु उसने जैन, बौद्ध, ईसाई तथा मुसलमान आदि सभी को पूर्ण धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान की। उसने वेद और अन्य धार्मिक ग्रंथों की नवीन टीकाएं लिखवाई तथा तेलुगु साहित्य को प्रोत्साहन दिया। बुक्का प्रथम के समय में कृष्णा नदी को बहमनी और विजयनगर राज्य की सीमा मान लिया गया था। अब अगला शासक आता है हरिहर द्वितीय, 1377 से 1404 ईस्वी। हरिहर द्वितीय ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की। उसने कनारा, मैसूर, त्रिचनापल्ली, कांची आदि प्रदेशों को जीता और श्रीलंका के राजा से राजस्व वसूल किया। रायचूर दोआब को लेकर उसका बहमनी राज्य से झगड़ा हुआ, परंतु उसमें फिरोज शाह बहमनी ने उसे पराजित किया। हरिहर द्वितीय शिव के विरूपाक्ष का उपासक था, किंतु वह अन्य धर्मों के प्रति भी सहिष्णु था। हरिहर द्वितीय की सबसे बड़ी सफलता पश्चिम में बहमनी राज्य से बेलगांव तथा गोवा पर अधिकार करना था। देवराय प्रथम, जो 1406 ईस्वी से 1422 ईस्वी में शासक था, अपने राज्यारोहण के तुरंत बाद उसे फिरोज शाह बहमनी के आक्रमण का सामना करना पड़ा। बहमनी शासक के हाथों उसकी हार हुई और उसे हूणों, मोतियों और हाथियों के रूप में 10 लाख रुपए का हर्जाना देना पड़ा। हूणों नहीं, हुनों, हुनों, मोतियों और हाथियों के रूप में 10 लाख रुपए का हर्जाना देना पड़ा। उसे सुल्तान फिरोज शाह के साथ अपनी लड़की की शादी करनी पड़ी और दहेज के रूप में दोआब क्षेत्र में स्थित बोकापुर भी सुल्तान को देना पड़ा ताकि भविष्य में युद्ध की गुंजाइश न रहे। दक्षिण भारत में यह इस प्रकार का पहला राजनीतिक विवाह नहीं था, जिससे इससे पहले खेरला का राजा शांति स्थापित करने के लिए फिरोज बहमनी के साथ अपनी लड़की की शादी कर चुका था। देवराय प्रथम ने अनेक जन कल्याणकारी योजनाएं प्रारंभ की। 1410 ईस्वी में उसने तुंगभद्रा पर बांध बनवाकर अपनी राजधानी विजयनगर तक नहरें, जल सेतु या जल प्रणाली निकलवाई। इससे राजधानी में जल का अभाव समाप्त हो गया। इसके शासनकाल में इतालवी यात्री निकोली कोंटी ने विजयनगर की यात्रा की थी। तो निकोली कोंटी है वह एक इतालवी यात्री था जो विजयनगर की यात्रा करता है। किसके समय में? देवराय प्रथम के काल में। उसने नगर और उसके नरेश का उल्लेख करते हुए विजयनगर में मनाए जाने वाले दीपावली, नवरात्र आदि जैसे ओदी जैसे उत्सवों का भी वर्णन किया है। देवराय प्रथम विद्वानों का भी महान संरक्षक था। देवराय प्रथम है वह विद्वानों का भी महान संरक्षक था। उसके दरबार में हरविलास और अन्य ग्रंथों के रचनाकार प्रसिद्ध तेलुगु कवि श्रीनाथ सुशोभित करते थे।
उसके विषय में कहा जाता है कि सम्राट अपने राजप्रासाद के मुक्ता सभागार में प्रसिद्ध व्यक्तियों को सम्मानित किया करता था। उसके समय में विजयनगर दक्षिण भारत में विद्या का केंद्र बन गया था। ठीक है, अगला शासक आता है देवराय द्वितीय, जो 1422 से 1446 ईस्वी में शासक था। मल्लिकार्जुन 1446 से 1465 ईस्वी में। उसके समय में उड़ीसा और बहमनी राज्यों ने विजयनगर पर आक्रमण किया। मल्लिकार्जुन को प्रौढ़ देवराय भी कहा जाता है। उसके शासनकाल में विजयनगर साम्राज्य का पतन आरंभ हो गया था। चीनी यात्री माहुआन चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में मल्लिकार्जुन के समय में विजयनगर आया था। तो चीनी यात्री माहुआन है, वह किसके काल में विजयनगर आया था? वह मल्लिकार्जुन। विरूपाक्ष द्वितीय चौदह सौ पैंसठ से चौदह सौ पचासी ईस्वी, यह संगम वंश का अंतिम शासक था। तो संगम वंश का अंतिम शासक विरूपाक्ष द्वितीय था। अब देखिएगा संगमकालीन शासन व्यवस्था। संगमकालीन साहित्यानुसार इस समय राजा का पद वंशानुगत होता था, जो ज्येष्ठता पर आधारित था। राजा का चरित्रवान, प्रजापालक, निष्पक्ष तथा संयमी होना अनिवार्य था। राजसभा को मनडाय कहा जाता था, जहां राजा द्वारा न्यायिक कार्य किए जाते थे। अपने जीवन काल में ही राजा युवराज की नियुक्ति कर देते थे। युवराज को कोमहन तथा अन्य पुत्रों को इलेंगो कहा जाता था। राजा की निःसंतान मरने पर मंत्रियों तथा प्रजा द्वारा राजा का चुनाव किया जाता था। राजा का जन्मदिन इस युग में महोत्सव के रूप में मनाया जाता था। राज्याभिषेक का प्रचलन नहीं था, लेकिन राजा के सिंहासनारूढ़ होने के समय उत्सव का आयोजन किया जाता था। राज्य का संचालन। राजा अपने परामर्शदाताओं की सहायता से शासन कार्य का संचालन करते थे। मुख्य परामर्शदाता थे पुरोहित, वैश्य, ज्योतिष और मंत्रीगण। परामर्शदाताओं की सभा को पंचवारक कहा जाता था। राजा शासन कार्य के संचालन में गुप्तचरों की भी सहायता लिया करता था। गुप्तचरों को ओटर कहा जाता था। दंड व्यवस्था अत्यंत कठोर थी। राजा सबसे बड़ा न्यायाधीश होता था। मनडाय अर्थात राजसभा राज्य का सबसे बड़ा न्यायालय था तथा मनरम न्याय की सबसे छोटी इकाई थी। ठीक है, कई बार मनरम के बारे में पूछ लेते हैं, तो यह संगम काल में न्याय की सबसे छोटी इकाई थी। सैन्य प्रबंधन। राजा के पास रथ, हाथी, अश्व तथा पैदल सेना के चार अंग होते थे। सैनिकों द्वारा जिन शस्त्रों का मुख्यतः मुख्यतया प्रयोग किया जाता था वे थे वेल अर्थात भाला, विल, धनुष, कोल, बाण, वाल, खड़ग तथा कवच आदि। शहीद सैनिकों की याद में शिलापट लगाए जाते थे। वीरगति प्राप्त योद्धाओं की पाषाण मूर्तियां बनाकर देवताओं की तरह उनकी पूजा की जाती थी। सेनाओं के लिए एक विशेष समारोह का आयोजन किया जाता था, जिसमें सेनापतियों को एगाडी की विशेष उपाधि प्रदान की जाती थी। नगर एवं ग्राम प्रशासन की मुख्य इकाइयां थी, जहां का प्रशासन स्थानीय जनप्रतिनिधियों द्वारा चलाया जाता था। उरनाम की संस्था द्वारा नगर प्रशासन का संचालन किया जाता था। ग्राम प्रशासन मंदरम, पोदईल, अम्बलय तथा अपई के निर्देशन में संभाला जाता था। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने संगम काल की शासन व्यवस्था के बारे में पढ़ा और आगे के वीडियो में आपको संगम काल के बारे में और भी महत्वपूर्ण जानकारी देखने को मिलेगी। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।